So hi guys and welcome back to the channel. तो यार recursion की सीरीज में हमारा अगला वीडियो आ चुका है। तो आई होप आपने लास्ट वीडियो में सीखा होगा कि हमने कैसे क्या किया था स्ट्रिंग्स के साथ। तो आज हम स्ट्रिंग्स के साथ एक और backtracking का क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं एंड ट्रस्ट मी ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको काफी कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूँ आज की वीडियो में एंड थोड़े से आपकी इंट्यूशन बिल्डिंग पर और काम होगा आज। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pallindrome Partitioning की। तो बिना कोई टाइम इसे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्क्रीन पर यार आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, इन्होंने यहाँ पे कहा है कि given a string S, partition S such that every substring substring of the partition is palindrome, return all possible palindrome partitions of S. The palindrome partition string is a string that reads backward as forward. Okay, तो क्वेश्चन समझते हैं। इन्होंने एक एग्जांपल दिया हुआ है, इन्होंने ए ए बी दिया हुआ है, तो हमें इसे पार्टीशन करना है। किस तरीके से पार्टीशन करना है कि, अ, लाइक पार्टीशन क्या होता है, हिस्से करने हैं हमें उसके, ठीक है। एंड कैसे हिस्से होने चाहिए, सबस्ट्रिंग क्रिएट होनी चाहिए। सबस्ट्रिंग मींस बहुत बार बता दिया अभी ये चीज, तो कंटिन्यूएशन में होना चाहिए, स्किप नहीं कर सकते, ऑर्डर फॉलो होना चाहिए। तो यहाँ पे ए ए बी है, ठीक है, तो ए एक सबस्ट्रिंग है, अभी मैं आपको समझाऊँगा। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, पार्टीशन करना है, कितने पार्टीशन वो आप डिसाइड करो। हमें क्या चाहिए कि पार्टीशन के बाद जो भी आपका आंसर है वो पैलिंड्रोमिक होना चाहिए। पैलिंड्रोमिक याद है हमने सॉल्व किया था इस क्वेश्चन को। पैलिंड्रोम क्या होता है, स्टार्टिंग से एंड से कंपेयर करते चलोगे सेम चलेगा, ठीक है। मतलब जैसे कि नमन, ठीक है, तो फर्स्ट कैरेक्टर एन है, लास्ट कैरेक्टर एन है, डन। सेकंड कैरेक्टर ए है, सेकंड लास्ट ए है, डन। मिड वाला एम है, ठीक है, तो सब सेम है, यानी कि जैसा आगे से पढ़ रहे हो वैसे ही पीछे से भी पढ़ रहे हो, तो सेम है, तो that is why it is called palindromic. अब यहाँ पे ए ए बी है, इसे पैलिंड्रोमिक कैसे बनाएँगे, हमारे पास सिंगल है, मतलब मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ ये चीज, ठीक है, ए ए बी, ठीक है। अब हमें इसे पार्टीशन करना है, तो पार्टीशन आप कहाँ कहाँ कर सकते हो, देखो एक तो है यार कि आप यहाँ पे कर सकते हो, एक है आप यहाँ पे कर सकते हो, एक है आप यहाँ पे कर सकते हो, या फिर एक है आप इसे एंटायरली ले सकते हो। मतलब मैं क्या कह रहा हूं, आप इसे पार्टीशन करोगे, बट कैसे करोगे कि पार्टीशन का हर हिस्सा पैलिंड्रोम होना चाहिए, ठीक है। तो क्या एक पार्टीशन मैं यहाँ क्रिएट कर सकता हूं? तभी कर सकता हूं जब ये चीज पैलिंड्रोम है। क्या ये चीज पैलिंड्रोम है? बिल्कुल है। बचा क्या, ए बी।
ठीक है। अब मैं पार्टीशन अगर यहाँ नहीं करता तो मैं कहाँ करता, मैं करता पार्टीशन इधर पे, ठीक है, यही तो दूसरा ऑप्शन था। क्या ये करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि ये पैलिंड्रोमिक है, जैसा आगे से वैसा पीछे से, एंड सिंगल कैरेक्टर हमेशा पैलिंड्रोमिक होता है। थर्ड है मेरे पास ए ए बी, तो क्या मैं कह सकता हूं कि मैं इस पूरे को भी ले सकता था? नहीं, रॉन्ग। क्या ए ए बी पैलिंड्रोम है? नहीं है। हम इधर की चीजें नहीं देख रहे, हम इधर की चीजें नहीं देख रहे, we are looking on this side, ठीक है। हम हमारे पार्टीशन के किस साइड देखेंगे? लेफ्ट साइड देख रहे हैं, राइट साइड अभी नहीं देख रहे हैं, ठीक है। सो ए इज पैलिंड्रोमिक तो पार्टीशन यहाँ हो सकता था, ए ए इज पैलिंड्रोमिक तो पार्टीशन यहाँ हो सकता था, A A B is not palindromic तो यहाँ पार्टीशन नहीं हो सकता था, ठीक है। तो ये, ये ब्रांच यहीं पे खत्म। अब दूसरा पार्टीशन आप कहाँ लगाओगे? दूसरा पार्टीशन मैं कहाँ लगा सकता हूँ? देखो ये तो फिक्स है, ये तो फिक्स है। अब दूसरा आप कहाँ लगा सकते हो? या तो आप यहाँ लगा सकते हो, करेक्ट, या तो आप ए यहाँ पे तो था ही, यहाँ लगा सकते हो। यही दो ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। तो क्या ये ए पैलिंड्रोमिक है? देखो इसको आप चेक कर चुके, इसे चेक करने की फिर से जरूरत नहीं है। क्या ये ए पैलिंड्रोमिक है सेकंड वाला? बिल्कुल है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ये भी, अ, करेक्ट है, हम इसे, अ, लाइक फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज ए ए बी। अब क्या ए बी मेरा पैलिंड्रोमिक है? क्या ये चीज मेरी पैलिंड्रोमिक है? नहीं। क्यों? पैलिंड्रोमिक मतलब जैसा आगे से वैसा पीछे से, ठीक है। A A is palindromic, single character is palindromic, but A B is not palindromic, that means wrong, ठीक है। हम ये नहीं कर सकते। क्या हमारे पास कोई और ऑप्शन है? हम कहीं और पार्टीशन, सेकंड पार्टीशन कर सकते हैं? नहीं कर सकते। सेकंड मतलब ये फर्स्ट पार्टीशनिंग का फेज था, ये सेकंड का है, ठीक है। अब देखते हैं थर्ड पार्टीशन कहाँ कर सकते हैं। देन मैं ए ए बी पे अभी आऊंगा। अब हम इसे लिखते हैं A dash A dash B, correct. Third partition मैं कहाँ कर सकता हूं? I only have one option. मैं क्या करूंगा, ए ए बी, करेक्ट, मैं यहीं पे कर सकता हूं। This is the third partition. क्या बी मेरा पैलिंड्रोम है? ऑब्वियसली सिंगल कैरेक्टर है तो पैलिंड्रोमिक होगा ही। अब ये खत्म हो चुका था इंटायरली, तो मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूं palindromic partitioning, correct. So that's it. ये मेरा ये वाली ब्रांच कंप्लीट हो गई। अब इसे देखते हैं, इसे मैं थोड़ा सा इधर करता हूं, ठीक है। अब सेकंड हम कहाँ लगा सकते हैं? हमारे पास एक ही ऑप्शन अवेलेबल, अगर आप ध्यान दो, विच इज ए ए, तो हमने यहाँ पे लगा दिया। नेक्स्ट इज आवर बी, मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। I don't have any other option. That means ये क्या है? क्या ये पैलिंड्रोम है? बिल्कुल ये पैलिंड्रोम है। तो this is a valid partitioning. अब आपके पास कैरेक्टर्स खत्म हो गए, you need to go back, ठीक है। अब आपके पास यहाँ भी कैरेक्टर्स खत्म हो गए, you need to go back. तो हमारे पास आंसर क्या क्या आया? हमारे पास एक स्ट्रिंग हमारी बनी ए ए बी, ठीक है, एक तो ये बन गई। दूसरी हमारे पास क्या पार्टीशनिंग बनी? ये वाली।
A A and B, ठीक है। सो ये दो तरीके थे। अब यहाँ पे हमने किया क्या, ठीक है, अगर आप ध्यान दो तो, अ, क्या इसमें backtracking यूज हो रही है? अगर हो रही है तो क्यों हो रही है, नहीं हो रही तो क्यों हो रही है? देखो हमने क्या किया, हमने ए ए बी बनाया। इधर हमने क्या किया, देखो जब भी आप पैलिंड्रोम, देखो, अ, ये, ये चीज डेराइव कैसे हुई, मैं आपको इंट्यूशन मेनली सिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे क्या होता है कि हमारे पास एक स्ट्रिंग दी थी ए ए बी, ठीक है, आपको कोई भी स्ट्रिंग दे सकते थे। ये ए ए बी का क्या काम था, देखो आप कितने पॉसिबल सबस्ट्रिंग जनरेट कर सकते हो। आइदर आप ए को लेते और आप ए ए को लेते और आप ए ए बी को लेते, ठीक है। मतलब स्टार्टिंग फ्रॉम ए के तीन वर्जन्स थे, मतलब ये यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ पे एंड हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है, करेक्ट। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, क्यों हम कंटिन्यूएशन में जा रहे हैं, क्वेश्चन में क्या दिया था, सब स्ट्रिंग, ठीक है। आप यहाँ पे पिक नो पिक नहीं कर सकते क्योंकि हम सब सीक्वेंस की बात नहीं कर रहे, we are talking about sub strings. तो उस केस में हमें कंटिन्यूटी मेंटेन करनी होगी। तो ये ए से स्टार्ट होने वाले सारी पॉसिबिलिटीज हैं। लेट्स से मुझे सेकंड ए से स्टार्ट करना है, कि एक चीज ध्यान रखना है, यहाँ पे कुछ भी यूनिक वगैरह नहीं बोला है, ठीक है। तो आप यहाँ इस सेकंड ए से स्टार्ट कर सकते हो। अगर यूनिक बोला होता तो हमें कुछ और करना पड़ता, वो क्या करना पड़ता, डोंट स्ट्रेस आउट, आगे आने वाली वीडियोस में उसमें बात करेंगे जब वैसे क्वेश्चंस आएँगे। अभी इस पे ध्यान देते हैं। ए ए बी, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, I need to pick up second A, यानी कि स्टार्ट भी यहीं पे एंड भी यहीं पे, एंड दूसरा ऑप्शन है स्टार्ट ए पे एंड बी पे। तीसरा ऑप्शन क्या था मेरे पास कि खाली बी, ठीक है, स्टार्ट बी एंड बी, क्योंकि आगे और कोई कैरेक्टर नहीं है। तो अब देखो कितने तरीके के सबस्ट्रिंग्स जनरेट हो रहे हैं। एक तो सिंगल कैरेक्टर्स वाले हो रहे हैं, ठीक है, दूसरे क्या हो रहे हैं, ये देखो, अ, लेंथ टू के हो रहे हैं, एंड तीसरे क्या हो रहे हैं, लेंथ थ्री के हो रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप ध्यान दो तो हमने Partitioning जो की वो कुछ ऐसे ही की कि पहला एंडिंग एट ए, दूसरा एंडिंग एट सेकेंड ए, तीसरा एंडिंग एट बी। अब हमें दूसरा ऑप्शन क्या मिला कि भाई पहला तो पैलिंड्रोम है। अच्छा हमने क्यों चेक किया पहले ही, देखो क्वेश्चन ने साफ-साफ बोला है कि आपके जो जितने भी इंडिविजुअल पार्टीशन सारे पैलिंड्रोमिक होने चाहिए। तो मैंने पहले ही चेक किया, अगर ए पैलिंड्रोमिक है which is a single character it is always palindromic, correct. तो अगर ए पैलिंड्रोमिक है तो I can go for it. Second option हमारे पास क्या था, दैट मींस ए ए अगर पैलिंड्रोमिक है then I can go for it. Third option था ए ए बी, ए ए बी यानी एंटायर स्ट्रिंग, क्या वो पैलिंड्रोमिक थी? नहीं थी, तो we can not go for it. तो आप देख रहे हो कि हम एंडिंग है here, ending here, ending here, palindromic है, जितने भी पैलिंड्रोमिक है उसको आगे लेकर के गए। अच्छा यहाँ पर, अ, क्योंकि ये थोड़े कम कैरेक्टर्स थे, मैं आपको एक और ऑप्शन दिखाता हूँ।
ए ए, ठीक है, ये वाली सबस्ट्रिंग को ट्राई करते हैं। तो हमारे पास एक ऑप्शन क्या बनेगा, देखो एक ऑप्शन आ जाएगा यार कि आप ए पे पहले ए पे पार्टीशनिंग करो देन रिमेनिंग। क्या ये पैलिंड्रोमिक है? करेक्ट, यानी मैं इसे कर सकता हूँ। दूसरा ऑप्शन आपके पास क्या बनता कि मैं ए बी को पैलिंड्रोमिक बनाऊं एंड देन रिमेनिंग, तो क्या ये पैलिंड्रोमिक है? नहीं, यानी यहाँ पार्टीशनिंग नहीं हो सकती। तो क्या मैं नेक्स्ट पे जाऊंगा? बिल्कुल मैं नेक्स्ट पे जाऊंगा, क्योंकि अभी भी और भी पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है। देखो मैं इसे कंटिन्यू नहीं करूंगा, this is what, this is depth, ठीक है, DFS, depth first search. अभी उस पे आएंगे, पहले इसकी बात करते हैं, then we we go on to ABC. क्या ये पैलिंड्रोमिक एंड देन रिमेनिंग ऐसा आएगा? तो नहीं, ये पैलिंड्रोमिक नहीं है। Next option is our A B C D, ठीक है, क्या ये पैलिंड्रोमिक है? नहीं, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास क्या है, ऐसे ही A B C D B आ जाएगा, ये भी नहीं होगा, and finally A B C B A, correct. अब क्या ये पैलिंड्रोमिक है? बिल्कुल है, क्यों? पहला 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 लास्ट मैच कर रहे हैं, second second last, third third last and D, ठीक है। तो आप ये चीज देख सकते हो कि आ, हमने कितना देखा कि ये हिस्से तो नहीं बन रहे थे, ठीक है, ये बीच वाले हिस्से तो नहीं बन रहे थे, बट ओवरऑल लास्ट वाला बन गया, या हो सकता है सेकंड लास्ट वाला बन जाता बट लास्ट नहीं बनता, ऐसे भी कई केसेस आ सकते हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। जैसे कि A B B A C, ठीक है, तो इसमें A B B A is a palindrome but C नहीं था, लास्ट कैरेक्टर नहीं था, तो हमें सारी पॉसिबिलिटीज चेक करने, यानी एंडिंग फर्स्ट एंडिंग सेकंड, मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम फर्स्ट पार्टीशन कहाँ कर सकते हैं वहां देख रहे हैं, देन हम सेकंड कहाँ कर सकते हैं, तो हम पॉसिबिलिटीज को लेके चल रहे हैं। Now what is depth first search? Depth first search means हम पहले एक कॉल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको ऊपर बताया कि यहाँ पे हमने क्या किया था, देखो आप, हमने पहले ये वाली कॉल कंप्लीट करी, ठीक है, ये वाली कॉल कंप्लीट की, देन हम सेकंड वाले पे आए, ठीक है, इसे हमने चेक किया, पैलिंड्रोम रहा, हम आगे गए, देन हमने इस पूरी ब्रांच को सॉल्व किया, ठीक है, इस पूरी ब्रांच को सॉल्व किया, देन हम थर्ड पे गए, तो पहले कॉल फर्स्ट पे गई, देन कॉल सेकंड पे गई, देन कॉल थर्ड पे गई, यानी कि हम एक ब्रांच पकड़ के, एक पॉसिबिलिटी पकड़ के उसे एक्सपैंड करते जा रहे हैं। यहाँ भी आप कैसा कर रहे हो, आप पहले ये वाली साइड, ये वाली साइड, ये वाली साइड सॉल्व करोगे, देन आप रिटर्न आओगे, ठीक है। अब रिटर्न आते समय क्या हम backtracking कर रहे हैं, उस चीज की मैं अभी बात करता हूँ। नेक्स्ट चीज है हमारी pruning, हमने कहाँ की, देखो थर्ड स्टेप पे हमने pruning करी, करी कि नहीं करी, क्या किया यहाँ पे, चेक किया, पैलिंड्रोम नहीं था, नीचे गए ही नहीं, क्योंकि हमें पता है जब हमारा फर्स्ट हाफ ही पैलिंड्रोमिक नहीं है तो रेस्ट वाला भी कैसे होगा, करेक्ट। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हमने pruning की। ना what is backtracking इन, यहाँ पे कहाँ यूज हुआ, तो backtracking यार कब होता है, जब आप प्रीवियस स्टेट पे वापस जाते हो।
अब मैंने देखो मैंने क्या किया, फर्स्ट पार्टीशन लगा दिया, देन रिमेनिंग था। अब मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं यहाँ पार्टीशन कर सकता हूँ या तो मैं यहाँ कर सकता हूँ। एक बात बताओ, जब आप यहाँ पार्टीशन कर गए यानी एक स्टेप आप आगे आ गए, करेक्ट, आप यहाँ पे खड़े हो, ठीक है, इस वाले स्टेप पे आप खड़े हो, आपने ऑलरेडी दो पार्टीशंस कर दिए हैं, इसका मतलब है you need to go back, ठीक है, आपको सेकंड पार्टीशन हटाना पड़ेगा, तब आप सेकंड पार्टीशन की दूसरी पोजीशनिंग कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे backtracking हो रही है, we are going back to previous state and then trying its all possibilities. तो this question will be solve with the help of DFS plus backtracking. अब क्या लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको पढ़ाया वहाँ DFS यूज हुआ था? बिल्कुल हुआ था, वहाँ पे भी हम डेप्थ फर्स्ट सर्च गए थे। मैं आपको ओवरवेलम नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने आपको कल वाली वीडियो में नहीं समझाया, इसलिए मैंने आपको लास्ट वीडियो में नहीं समझाया। बट यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट देखो क्या होता है कि हमारा ब्रेन ग्रेजुअली डेवलप कर रहा है, ठीक है, तो एक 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 चीज फीड करनी होती है। तो अब आपके पास कॉन्सेप्ट आ गया backtracking, DFS, pruning, recursion with string, ठीक है। So I hope you got it कि हम DFS क्यों कह रहे हैं इसे। हम एक ब्रांच पकड़ते हैं, उसकी पॉसिबिलिटीज एक्सप्लोर करते हैं, देन हम दूसरी ब्रांच पे जाते हैं। अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, तो आप यहाँ पे देखो हम सारी पॉसिबिलिटीज ट्राई कर रहे हैं, we are trying all possibilities. मैंने आपको ये मेथड बताया था, ऑल पॉसिबिलिटीज वाले याद करो। अब इस चीज को आप समझ लो अच्छे से कि जब भी आप ऑल पॉसिबिलिटीज करते हो तो वहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी 2 टू द पावर एन होती है, where n is the length of the string, क्योंकि हम यहाँ पे सारी चीजें जनरेट कर रहे हैं। यस, ये एग्जैक्टली 2 पावर एन नहीं होगी, क्यों? क्योंकि हम pruning कर रहे हैं, ठीक है, तो ये बेटर होगा, इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इससे थोड़ा कम होगा, ठीक है। But worst case let's say सारी सब स्ट्रिंग्स ही पैलिंड्रोम बन रही हैं, ठीक है, उनके हिस्से भी पैलिंड्रोम बनते जा रहे हैं, then worst case means all possibilities. तो वहाँ पे हम कंसीडर कर लेते हैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को 2 टू द पावर एन, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रखो, आने वाली कई सारी वीडियोस में आपको ये चीजें समझनी पड़ेंगी पहले कि हम जो, अ, सोल्यूशन कर रहे हैं, बिकॉज क्या होता है जब आप ऑनलाइन असेसमेंट में होते हो। अच्छा, मैं एक और चीज बता दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन backtracking से ही नहीं और भी तरीकों से सॉल्व हो सकता है, डीपी वगैरह से, एंड उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और इंप्रूव करी जा सकती है। बट यहाँ पर हम, अ, क्योंकि प्योर recursion सीख रहे हैं, backtracking सीख रहे हैं, इसलिए मैं आपको recursion सोल्यूशन ही बताने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं आपको ये बता रहा था कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप ऑनलाइन असेसमेंट में बैठते हो, ठीक है, तो यार आपको पहले ही जज करना पड़ता है कि इसकी टाइम मतलब कंस्ट्रेंट्स हम देखते हैं, उसके हिसाब से हम, अ, लाइक अज्यूम करते हैं कि क्वेश्चन में, कि इस क्वेश्चन का मैं क्या सोल्यूशन दे सकता हूँ, करेक्ट। तो वो चीजें आप ध्यान में रखो, इसलिए हम कहते हैं कि आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सोल्यूशन लिखने से पहले एनालाइज करना सीखना होगा। तो ये 2 टू द पावर एन जाने वाले है, करेक्ट। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, इसे सॉल्व करते हैं, समझते हैं कि क्या कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। तो मैं एक यार एक फंक्शन लिख दे रहा हूँ जिसका नाम होगा रिकर, ठीक है। इनिशियली हम क्या लिखेंगे, इनि-, अच्छा एक बार मैं आपको प्रॉब्लम दिखा देता हूँ, रिक्वायरमेंट क्या क्या है। तो प्रॉब्लम यार आपको सीधा सीधा दे रहा है, अ, ये सी प्लस प्लस में है बट हम जावा फैन हैं।
जावा, ठीक है। ऑल्दो अगर आप लॉजिक समझ जाओ तो you can do any question. So ये यार ये आपको साफ-साफ दिखा रहा है कि आपको लिस्ट ऑफ लिस्ट रिटर्न करना है, ठीक है। एंड पार्टीशन फंक्शन है, एक स्ट्रिंग पे कॉल हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि recursion हम इस, इस पर्टिकुलर फंक्शन पे क्यों नहीं कॉल कर सकते, बिकॉज हमें और पैरामीटर्स चाहिए होते हैं, ठीक है। तो मेरे पास एक स्ट्रिंग जिसे मैं इनपुट कह सकता हूँ, तो या फिर मैं ऐसी ले ले रहा हूँ अभी के लिए, तो ये तो डेड श्योर एक स्ट्रिंग आएगी। दूसरी चीज क्या है, रुकना कब है। आपने क्या देखा, रुके हम कब, तो DFS में आप कब रुक रहे थे, DFS में, ठीक है। अभी DFS कॉल जब गई तो आप वहां पे कब रुके, बेस केस क्या होना चाहिए था कि जब हमने सारे पार्टीशंस करनी है, यानी लास्ट पार्टीशन जब हमने लगा दी हो, लास्ट पार्टीशन कहाँ लगाएंगे, लास्ट इंडेक्स पे ऑब्वियसली, ठीक है। दैट मींस मुझे एक इंडेक्स चाहिए होगा ये ट्रैक रखने के लिए कि मेरा पार्टीशन अभी कहाँ पे है, ठीक है, करेक्ट। जब वो लास्ट पार्टीशन में पहुंच जाएगा तो हम कह सकते हैं कि भाई अब रुक जाओ, ठीक है, अब रुकना है। नेक्स्ट थिंग इज एक लिस्ट। क्यों, आंसर हमारा क्या था, लिस्ट ऑफ लिस्ट। हमें क्या चाहिए कि हम वो अंदर वाली लिस्ट तो पहले बनाए, तो मैं कह सकता हूं करंट लिस्ट, यानी इसको सी यू आर नाम दे देते हैं, यानी एक फाइनल बड़ी वाली लिस्ट जो हमारा आंसर होगा विच विल बी रिजल्टेंट, ठीक है। तो सबसे पहले बेस केस क्या होगा कि इफ हमारा जो इंडेक्स है वो कभी भी, आ, अच्छा आप ग्रेटर देन इक्वल टू लिखो या इक्वल टू इक्वल टू लिखो, दोनों सेम चीज है। हम क्या करते हैं usually greater than equal to लिखते हैं, क्यों, क्योंकि कभी-कभी, अ, कॉल्स हो सकता है आगे पीछे हो जाए, तो उस केस के लिए हम लिख देते हैं इसे ऐसे। एंड यहाँ पर यार एक एन भी जोड़ लो, ठीक है। एन क्या है, मेरी लेंथ है, आप इसे यहाँ पे भी कैलकुलेट कर सकते हो, बट कोड अभी छोटा ही रखते हैं। तो ये बेस केस क्या होगा, जब भी ये बेस केस हो तो हमें क्या करना है, हमारे रिजल्टेंट में डॉट ऐड करना है। मैंने आपको एक चीज बताई थी, यहाँ पे न्यू एरे लिस्ट फंक्शन लगाओगे, उसके बाद आप करंट लगाओगे। अगर आप नहीं समझ में आए क्यों तो आप लास्ट वीडियो देखो, बिकॉज इट्स ऑल कनेक्टेड, ठीक है। तो हम बीच बीच में कुछ वेब सीरीज का प्रमोशन भी कर रहे हैं जिससे हम ऑब्सेस्ड हैं, हालांकि उन्होंने हमें पैसे नहीं दिए। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, बड़ा ही सिंपल काम करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे यार, हम सोचते हैं देखो हमें स्टार्ट करना है, ठीक है। अब हमें क्या स्टार्ट करना है, जब भी हम एक पार्टीशन लगाते हैं, हम पहला पार्टीशन कब से स्टार्ट करेंगे, तो इनिशियली जब इस फंक्शन कॉल करोगे तो इंडेक्स की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। जब आप पहला पार्टीशन लगा दो, दूसरा पार्टीशन उसके बाद से ही तो लगाओगे। तो मैं कह सकता हूँ कि इंट आई, ठीक है, बाय द वे मैं यहाँ पे इंट वगैरह नहीं लिख रहा, तो आप ये सब मत बोलना कि यार भैया इस पे तो एरर आएगा, इंट वगैरह नहीं है। देन दिस इज इंडेक्स, ठीक है। Then I is less than N, I plus plus, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे चेक करना होगा यार जो मेरी करंट सबस्ट्रिंग है, ठीक है, for if this substring is palindromic, कौन सी सबस्ट्रिंग जो कि एंड से स्टार्ट हो रही है एंड एंड हो रही है आई पे, this can be a single character, this can be a multiple character. इस पैलिंड्रोमिक फंक्शन मैंने आपको पढ़ाया तो मैं इसे वापस यहाँ नहीं लिखूंगा। अगर ये पैलिंड्रोम है तो हम क्या करेंगे, इस चीज को अपने रिजल्ट में ऐड करेंगे, यानी कि करंट डॉट ऐड, ठीक है, एस ये हमारी सबस्ट्रिंग है कहाँ से कहाँ तक, एंड से लेकर के आई प्लस वन तक। प्लस वन क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे सबस्ट्रिंग फंक्शन यूज करेंगे तो जो भी हमारा सबस्ट्रिंग का फंक्शन होता है वो एक आगे तक चलता है, ठीक है। ये सारी चीजें मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। जैसे कि अगर होता है कि S H A S H, ठीक है, तो ये, ये लास्ट वाली इंडेक्स क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, और फर्स्ट वाली क्या है, जीरो है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे खाली एस तक आए, दैट मीन्स इंडेक्स थ्री तक, तो क्या मैं डॉट सबस्ट्रिंग जीरो टू थ्री लिखूंगा? नहीं, मैं एक बढ़ा के लिखता हूँ, तो जीरो टू फोर हम लिखते हैं, तब ये हमें एस तक मिलता है, मतलब एक्सक्लूसिव होता है बेसिकली लास्ट वाला, ठीक है। तो इसलिए हम आई प्लस वन लिख देते हैं। देन हम क्या करेंगे, वापस से हमारे recursion फंक्शन को कॉल करेंगे, सारी चीजें सेम होंगी, बस हम क्या डिफरेंस लगा देंगे यहाँ पे, इंडेक्स प्लस वन। ना मुन्ना ना, गलत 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 बात नहीं करते। यहाँ पे क्या लगाएंगे, आई प्लस वन लगाएंगे। इस चीज पे मैंने क्यों स्ट्रेस किया, क्योंकि अगर आप इंडेक्स, इंडेक्स यार क्या बोल रहा है आपका इंडेक्स बोल रहा है कि आप अपना फर्स्ट पार्टीशन कहाँ लगाओगे, देन आप अपना सेकंड पार्टीशन कहाँ लगाओगे, देन आप अपना थर्ड, मतलब ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या चल रहा है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि यू नो आप I plus one and index plus one को इंटरचेंजेबली यूज करो। आई प्लस वन, आई क्या है, आई बता रहा है कि ये इंडेक्स से यहां तक जाना है, ठीक है, तो वो ट्रैक रख रहा है, तो नेक्स्ट बार में आपका आई इंडेक्स बन जाएगा, ठीक है, इसके लिए आई आपका इंडेक्स बन जाएगा। तो आपको ये चीज समझनी होगी कि इंडेक्स बता रहा है कौन सा partition, first partition, second partition, third partition, and I जो है उस पार्टीशन के वेराइटीज चेक कर रहा है कि वो थर्ड वाला यहां लग सकता है, यहां लग सकता है, यहां लग सकता है। तो you can not use it interchangeably, ठीक है। तो आई प्लस वन पे हम recursion फंक्शन कॉल करेंगे, then we need to back track, यानी करंट डॉट रिमूव, ठीक है। हम रिमूव क्या करेंगे, जो भी हमने ऐड किया था, क्या हमने ऐड किया, यही चीज, ठीक है। तो ये चीज हम यहाँ पे रिमूव कर देंगे, ये इफ बंद, ये फॉर बंद, देन आप रिटर्न कर दो आपका रिजल्ट। रिटर्न करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये वॉइड फंक्शन होगा, बिकॉज हम यहाँ पे ऑल्सो, uh, मैंने शायद रिटर्न नहीं लगाया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे रिटर्न लगा देना, अदरवाइज ये नहीं चलेगा बेस केस में। एनीवेज, तो आपको अब चीजें समझ में आ गई, हम backtracking क्यों कर रहे हैं, हम DFS कॉल क्यों लगा रहे हैं, हमने pruning कहाँ पे की, एंड ये क्वेश्चन किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते थे। तो सबसे पहले मुझे एक फंक्शन लिखना होगा, पब्लिक वॉइड रिकर रिकर, इसमें मुझे क्या चाहिए, मुझे सबसे पहले यार अपना इनपुट स्ट्रिंग चाहिए, ठीक है, देन उसकी इंडेक्स uh, चाहिए जिसे मैं ट्रैवर्स करूंगा, देन इसकी पूरे की लेंथ चाहिए मुझे, ठीक है, देन मेरे पास एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग होना चाहिए which will be current, then मेरे पास लिस्ट ऑफ, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग होना चाहिए विच विल बी रिजल्टेंट, ठीक है। अब बेस केस क्या बोलता है, बेस केस कहता है यार कि if index equal equal n है तो आप क्या कर दो, आप आपके रिजल्ट में डॉट ऐड न्यू Array list of string. By the way सारी चीज़ें लास्ट वीडियो में डिस्कस कर ली थी, इसलिए फटाफट इसे निपटा रहे हैं। करंट, ठीक है, एंड देन रिटर्न, ये हो गया हमारा बेस केस, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ हमारी क्या है, we need to try all possibilities. Int i is equal to आपका इंडेक्स से स्टार्ट होगा, ये कहाँ तक जाएगा, i should be less than n and then i plus plus, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें पहले चेक करना है कि इफ इज पैलिंड्रोम, क्या पैलिंड्रोम हमें चेक करना है कि नहीं है। अ, इस फंक्शन को, ये बेसिकली हम फंक्शन बनाए थे, इसमें स्ट्रिंग पास कर दो, starting index will be I N D, next index will be I, ठीक है। अगर ये इस पैलिंड्रोमिक है, मतलब बेसिकली अगर ये स्ट्रिंग पैलिंड्रोमिक है, तब हम क्या करेंगे, हम कहेंगे भाई current dot add S dot substring, substring कैसी सबस्ट्रिंग हमारी चाहिए यार, इंडेक्स से स्टार्ट होगी एंड एंड कहाँ पे होगी, आई प्लस वन पे, बिकॉज इट इज एक्सक्लूसिव, ठीक है। अब नेक्स्ट यार हमारा फंक्शन जाएगा रिकर पे। बाय द वे आप फंक्शन के नाम ऑब्वियसली अच्छे से स्टोर करना, एंड देन हम सेम चीज़ कर लेते हैं यार, करंट डॉट रिमूव, रिमूव क्या करना है, जो भी आपने अभी अभी ऐड किया, यानी करंट डॉट साइज, ठीक है, माइनस वन, माइनस वन क्यों, n minus one last element होता है, यानी साइज माइनस वन, ठीक है। तो current dot size minus one हमने रिमूव कर दिया एंड देन हमारा ये फंक्शन कंप्लीट होता है। अब हमें और कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब यार यहाँ पे हमने रिकर फंक्शन लिखा था, ठीक है, तो इधर क्या होगा, इधर हमारी स्ट्रिंग पास होगी एज इट इज, इंडेक्स की जगह पे क्या जाएगा, आई प्लस वन, ठीक है। देन हमारे पास क्या है, एन हमारे पास एज इट इज जाएगा, करंट एज इट इज जाएगा, रिजल्ट एज इट इज जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब हमें एक चीज़ लिखनी बची क्या, इस पैलिंड्रोमिक फंक्शन, तो उसे भी लिख लेते हैं, पब्लिक बूलियन इज पैलिंड्रोमिक, इज पैलिंड्रोम, ये लेगा यार मेरा string S, then int index one and int index two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है कि वाइल आपका जो इंडेक्स वन है that is lesser than index two, why not lesser than equal to single character हमेशा क्या होता है पैलिंड्रोमिक, तो सिंगल कैरेक्टर है तो ऊपर वाली कंडीशन फॉल्स फॉल्स हो जाएगी, तो आपको रिटर्न ट्रू कर देना है, ठीक है। हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे कि इफ जो भी मेरा स्ट्रिंग है एस डॉट कैर एट ind one is not equal to s dot charAt ind two. भैया ये तो नॉट इक्वल टू आपने लिखा है यार, ऑब्वियसली मैं चेक कर ले रहा हूँ कि पैलिंड्रोमिक नहीं है तो रिटर्न कर दो, ठीक है। Then ind one plus plus and ind two minus minus, ठीक है। Basically end two is at your last character and end one is at your first character. ये सब यार हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, इसलिए मैंने आपको इतनी जल्दी पढ़ा दिया। ऐसा मत बोलना कि क्या पढ़ा दिया अगर आप पहली बार आए हो वीडियो पे, ठीक है। So return false true, I guess अब ये कंप्लीट है, मैं इसे कर सकता नहीं, अभी कहाँ कंप्लीट है, अभी तो हमने इस फंक्शन में कहीं कॉल ही नहीं करा है, ठीक है। सो ये देख लो यहाँ पे क्या होना है, आपको डिक्लेयर करना होगा list of, list of string, ठीक है, इसका नाम रिजल्टेंट रख लेते हैं, R E S is equal to new array list of list of string, ठीक है, एंड देन इधर फंक्शन का साइन, एंड दूसरा हमारे पास लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, इसका नाम रख देते हैं current is equal to new array list of string, let's close it, ठीक है। एंड देन हमें रिटर्न करना है हमारे रिजल्टेंट को, लेकिन अभी तो हमने कुछ किया ही नहीं। क्या करना है, रिकर फंक्शन कॉल करना है यार। रिकर फंक्शन कॉल करो, string as it is pass करो, start at index 0, ending at S dot L E N G T H, ठीक है। इसे आप सेपरेट भी कर सकते हो for a good coding practice. Next is your current and last is your resultant, ठीक है। तो आई गेस अब ये कंप्लीट है, इसे रन कोड करा के देखते हैं। ओके यार, एक छोटा सा इशू यहाँ पर सेमी कोलन होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। अब देखते हैं, तो ये एक्सेप्टेड है, ग्रीन लाइट है, हरी बत्ती दिखा दी गई है हमें। अ, इसे सबमिट करके देख लेते हैं। ये क्वेश्चन मैंने किया था अप्रैल में। ओके, तो 87% फास्टेस्ट सोल्यूशन, दैट्स इट। तो आई गेस आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, एंड पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड recursion सीरीज की नेक्स्ट वीडियो का वेट करो। ऑल्सो यार कमेंट में बताओ कि आपको ये ऑनगोइंग सीरीज कैसी लग रही है एंड कितना मजा आ रहा है, ठीक है। तो बस यार यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।